नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आज आप सभी का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल के आज के इस नए वीडियो में। मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों के लिए क्लास सिक्स की NCERT Geography के महत्वपूर्ण प्रश्नों को व्याख्या के साथ लेकर के आया हूं, जिसमें आज हम चैप्टर सिक्स के प्रश्नों को देखेंगे। चैप्टर वन से लेकर के फाइव तक के सभी प्रश्नों को हम आप सभी लोगों के लिए लेकर के आ चुके हैं, जिसमें बहुत सारे प्रश्न थे और सभी प्रश्नों को हमने व्याख्या के साथ में बताया है। चैप्टर फाइव से हमने एक गिव अवे स्टार्ट किया है, जिसमें आपको जो भी व्यक्ति हमारे सभी प्रश्नों के उत्तर, जितने भी प्रश्न हम प्रत्येक वीडियो में लेकर के आते हैं, इन प्रश्नों के उत्तर हमारे उत्तर देने से पहले देगा, उसको इसका पीडीएफ अर्थात जो ये नोट्स के पीडीएफ है ये आपको फ्री में दिए जाएंगे। तो जिसे ये फ्री में चाहिए है वो क्वेश्चन नंबर वन से लेकर के और जितने आगे प्रश्न हैं इन सभी के आंसर हमारे आंसर देने से पहले दे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले आप सभी लोगों को एक छोटी सी जानकारी, हमारी UPSC की प्रीलिम परीक्षा बहुत ही नजदीक है और इसको देखते हुए हमने क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक की जो NCERT है इसके महत्वपूर्ण प्रश्नों को लाना शुरू कर दिया, जिसमें क्लास सिक्स की NCERT को पढ़ाया जा चुका है और क्लास क्लास सिक्स की NCERT हिस्ट्री के क्वेश्चंस आ चुके हैं। ओके, और क्लास सिक्स की ज्योग्राफी को स्टार्ट कर दिया गया है, जिसमें चैप्टर वन से लेकर के फाइव तक के सभी Videos आ चुके हैं और उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने इनको देखा होगा। जिन लोगों ने नहीं देखा है वो लोग देखें और अपनी तैयारी को करते हुए चलें। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। आज के इस चैप्टर का नाम है पृथ्वी के प्रमुख स्थलरूप। जिन लोगों को NCERT के नोट्स चाहिए हैं वो लोग हमको व्हाट्सएप पर मैसेज करके NCERT के नोट्स ले सकते हैं। इसके लिए आपको पेमेंट करना होगा, तो जो लोग पेमेंट करके नोट्स लेना चाहते हैं सिर्फ वही लोग मैसेज करें और बाकी के लोग ना करें। इसका व्हाट्सएप नंबर हमारा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न दिया जा रहा है कि पृथ्वी पर अनगिनत प्रकार के स्थल स्वरूप जैसे कि पर्वत है, मैदान है, घाटी है, पठार है आदि का निर्माण किन प्रक्रियाओं के परिणाम स्वरूप होता है। अर्थात ये जो हम पर्वत देखते हैं, मैदान देखते हैं, जो घाटी है या फिर कहीं कहीं पठार हैं, तो इन सभी चीजों का निर्माण किस प्रकार से होता है, कौन सी ऐसी प्रक्रियाएं हैं जिनके कारण से इनका निर्माण होता है। इसके लिए यहाँ पर चार उदाहरण दिए गए हैं, चार ऑप्शन दिए गए हैं। ओके, सॉरी, यहाँ पर ऑप्शन है। पहला ऑप्शन अर्थात ऑप्शन ए दिया जा रहा है कि आंतरिक प्रक्रिया के कारण, ऑप्शन बी बाह्य प्रक्रिया के कारण, ऑप्शन सी आंतरिक एवं बाह्य दोनों प्रक्रियाओं के कारण, ऑप्शन सी इनमें से किसी प्रक्रिया के द्वारा नहीं। आपको बताना है कि किन प्रक्रियाओं के कारण पर्वत, पठार, मैदान, घाटी इत्यादि चीजों का निर्माण होता है और हुआ है। ठीक है, तो अगर आपको नोट्स चाहिए तो इसका आंसर हमारे आंसर देने से पहले आपको बताना होगा। ओके, तो चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात इन सभी चीजों का निर्माण आंतरिक एवं बाह्य दोनों प्रक्रियाओं के कारण होता है। अब इसकी व्याख्या को भी देख लीजिएगा, व्याख्या महत्वपूर्ण होती है, व्याख्या के माध्यम से हम पूरे प्रश्न को अच्छे से समझ सकते हैं। तो देखिए, विभिन्न प्रकार के जो स्थल स्वरूप हैं, इन सभी स्थल स्वरूपों का निर्माण केवल और केवल दो प्रक्रियाओं के कारण होता है। अब दोनों प्रक्रियाएं ये अलग अलग हैं। पहली प्रक्रिया होती है आंतरिक प्रक्रिया, अर्थात अपने आप। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि कहीं कहीं पर पहाड़ आ जाते हैं, कहीं पर गड्ढा हो गया। ये क्या होता है कि जैसे कि भूकंप आ गया, ठीक है, तो ये एक आंतरिक प्रक्रिया है, ठीक है। आंतरिक प्रक्रिया के कारण क्या होता है कि कहीं पर पृथ्वी धंस जाती है तो कहीं पर उठ जाती है, ठीक है। अब दूसरी प्रक्रिया जो होती है वो होती है बाह्य प्रक्रिया। अब इस प्रक्रिया के कारण क्या होता है कि कहीं कहीं पर ये हम लोगों के द्वारा जो तो स्थल स्वरूप बनते हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि लगातार लगातार बनने या फिर टूटने की प्रक्रिया होती है। जैसे कि आप लोग देखते हैं कहीं पर कचरा डालते रहो, बराबर डालते रहो, डालते रहो, तो यहाँ पर देख जो गड्ढा होगा धीरे धीरे भर जाएगा, ठीक है। तो ये होगी बाह्य प्रक्रिया, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। दूसरा प्रश्न दिया जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर से कथन सत्य है। पहला कथन दिया जा रहा है कि पृथ्वी की सतह के टूटकर गिर जाने की प्रक्रिया को अपरदन कहते हैं या फिर घिस जाने की प्रक्रिया को अपरदन कहते हैं, ठीक है। इसके बाद में दूसरा कथन दिया जा रहा है कि पृथ्वी की नई सतहों के निर्माण की प्रक्रिया को निक्षेपण कहते हैं। इन दोनों में से कौन से कथन सत्य हैं आप हमको जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आप लोग आंसर देने से पहले वीडियो को रोक लिया करें जिससे कि आप लोग आंसर अच्छे से दे सकें, ओके। तो चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसके दोनों ही कथन सत्य होंगे, अर्थात उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं, ठीक है। अब इसको हम आपको व्याख्या के साथ में अच्छे से समझा भी देते हैं, समझ लीजिएगा। पृथ्वी की सतह के टूटकर घिस जाने की जो प्रक्रिया होती है इसे कहते हैं हम लोग अपरदन, ठीक है। अब अपरदन की प्रक्रिया के कारण क्या होता है, इसके द्वारा सतह नीचे चली जाती है, नीचे चली जाती है, ठीक है। अब जो निक्षेपण होता है, निक्षेपण की प्रक्रिया के द्वारा इसका फिर से निर्माण होता है, अर्थात ये दोनों ही प्रक्रियाएं कैसे होती हैं, जल के द्वारा, वायु के द्वारा या फिर बर्फ के द्वारा, इन तीनों चीजों के माध्यम से दोनों प्रक्रिया होती हैं। अब इसका एक उदाहरण हम आपको बताते हैं। आप लोगों ने रेगिस्तान में देखा होगा कि वहां पर एक समान जमीन नहीं होती है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देखते हैं धरती पर जो मैदानी इलाके होते हैं वहां पर कितनी भी हवा चले, कितनी भी वायु चले, वहां पर कहीं पर गड्ढा नहीं होता है। लेकिन जो रेगिस्तान क्षेत्र होता है वहां पर जब तेज हवा चलती है तो रेत उड़ती चली जाती है, उड़ती चली जाती है तो कहीं पर गड्ढा हो जाता है और कहीं पर पहाड़ ऐसा बन जाता है। जैसे रेत हवा का गोला आया वो ऐसे लेता चला गया रेत पर, कहीं पर गड्ढा हो गया तो कहीं पर उठ गया। तो ये एक होता है निक्षेपण और अपरदन की प्रक्रिया होती है यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को। तीसरा प्रश्न पूछा जा रहा है कि विश्व की सबसे पुरानी वलित पर्वत श्रृंखला कौन सी है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा, दिमाग में बैठा लीजिएगा। ये प्रश्न पूछा जा सकता है, ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए अरावली पर्वत, ऑप्शन बी रॉकी पर्वत, ऑप्शन सी अपलेशियन पर्वत, ऑप्शन डी यूराल पर्वत। इन चारों में से कौन सा ऐसा पर्वत श्रृंखला है जो कि सबसे पुरानी वलित पर्वत श्रृंखला है? ओके, तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा।
चलिए इसका आंसर अब हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके, अब इसको आप लोग समझ लीजिएगा। इसी एक प्रश्न में हम आपको चार पांच प्रश्नों का मिश्रण बताएंगे, ठीक है। भारत की जो अरावली पर्वत श्रृंखला है ये विश्व की सबसे पुरानी वलित पर्वत श्रृंखला है। अपरदन की प्रक्रिया के कारण क्या हुआ है कि ये जो ये जो वलित पर्वत श्रृंखला है ये घिस गई है। किसके कारण से? अपरदन की प्रक्रिया के कारण, ठीक है। उत्तर अमेरिका के अपलेशियन और रूस के यूराल पर्वत, ये दोनों ही गोलाकार दिखाई देते हैं। कैसे गोलाकार दिखाई देते हैं? एवं जो इनकी ऊंचाई है ये भी बहुत ही कम है, बहुत नहीं लेकिन हाँ ये कह सकते हैं इनकी ऊंचाई कम है, ठीक है। और ये पुराने वलित पर्वत हैं, लेकिन सबसे पुराने वलित पर्वत नहीं है। हमारा जो भारत का हिमालय है यह भी वलित पर्वत का ही एक उदाहरण है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार को। यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चौथा प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य है या फिर है, अर्थात इन दोनों में से कौन सा कथन सत्य आपको बताना है। पहला कथन पूछा जा रहा है कि कुछ पर्वतों पर हमेशा जमी रहने वाली बर्फ की नदियां होती हैं जिन्हें हिमानी कहा जाता है। दूसरा कथन दिया जा रहा है कि पर्वतों के इस पर्वतों के एक रेखा क्रम में व्यवस्थित होने को श्रृंखला कहा जाता है। इन दोनों में से कौन सा कथन सत्य है आपको बताना है। तो जल्दी से आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। अगर आपके लिए रुकेंगे तो वीडियो काफी लॉन्ग हो जाएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका दोनों ही कथन सत्य होंगे। ओके, अब इसको अच्छे से समझ लीजिएगा क्योंकि जो पर्वत श्रृंखला वाले प्रश्न हैं ये अक्सर पूछे जाते हैं। तो मैंने सभी प्रश्नों की व्याख्या को रख लिया है। यार कि कुछ पर्वत ऐसे होते हैं जिन पर हमेशा जमी रहने वाली बर्फ की नदियां होती हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें हिमानी कहा जाता है। अब प्रश्न ऐसे भी आ सकता है कि हिमानी किसे कहा जाता है, चार ऑप्शन दे देगा, आपको बताना होगा, ठीक है। तो इस प्रश्न को आप लोग याद कर लीजिएगा। अब कुछ ऐसे भी पर्वत होते हैं जो कि समुद्र के भीतर होते हैं, ठीक है, जिन्हें हम देख नहीं सकते हैं, ठीक है, जो कि समुद्र के पर्वत भीतर होंगे, समुद्र के भीतर जो पर्वत होंगे उनको तो हम लोग देख नहीं सकते हैं ना। इसके बाद में एक पॉइंट और यहाँ पर दिया जा रहा है कि पर्वत का पर्वत एक रेखा क्रम में व्यवस्थित होते हैं, ठीक है, व्यवस्थित हो सकते हैं, जिन्हें श्रृंखला कहा जाता है। जैसे कि आप लोगों ने भी पीछे देखा है जो कि बलित पर्वत श्रृंखला का मैंने आपको एक उदाहरण भी दिया था, ठीक है। तो जो पर्वत एक के बाद एक ऐसे श्रृंखला में होते हैं उनको कहा जाता है ये तो श्रृंखला वाले पर्वत, ठीक है। और बहुत से पर्वतीय तंत्र समानांतर श्रृंखलाओं के क्रम में होते हैं, जैसे कि हिमालय है, आल्प्स है, इसके बाद में एंडीज पर्वत श्रृंखला है। तो ऐसी काफी काफी सारी पर्वत श्रृंखलाएं भी मिलती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सभी महत्वपूर्ण प्रश्न है और NCERT जो है ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होती भी है। तो पांचवा प्रश्न पूछा जा रहा है कि जिन पर्वतों की सतह ऊबड़ खाबड़, अर्थात जिनके गड्ढा गुड्डी होती है जिसमें ऊबड़ खाबड़ ऊबड़ खाबड़ होती है, ठीक है, और उनका शिखर जो होता है वो शंक्वाकार होता है, ऐसे पर्वतों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए ज्वालामुखी पर्वत, ऑप्शन बी बलित पर्वत, ऑप्शन सी भ्रांशोत्त पर्वत, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। ऑप्शन जो भी सही हो जल्दी से उसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए इसका आंसर अब हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात वलित पर्वत। ठीक है, अब जिन पर्वतों की जो सतह होती है वो बहुत ही ऊबड़ खाबड़ होती है और उनका जो शिखर अर्थात जो ऊपरी वाला भाग होता है वो शंकुआकार होता है। ठीक है, उन्हें कहते हैं वलित पर्वत। जैसे कि हिमालय है, हिमालय उसके बाद में आल्प्स है, ये दोनों ही वलित पर्वत के उदाहरण हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। आज ज्यादा प्रश्न नहीं है आज के इस चैप्टर में, लेकिन ये जो प्रश्न है सारे इंपॉर्टेंट हैं। छठा प्रश्न पूछा रखिए, पर्वतों के संदर्भ में दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य है या फिर हैं। चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं, अर्थात चार कथन दिए जा रहे हैं, आपको बताना है कि तीन है, सॉरी यहाँ पर तीन कथन दिए जा रहे हैं, आपको बताना है कि इन तीनों में से कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन दिया जा रहा है कि उत्तर अमेरिका का अपलेशियन पर्वत गोलाकार दिखाई देता है। दूसरा कथन है अफ्रीका का माउंट किलिमंजारो ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है। इसके बाद में तीसरा जो कथन है वो दिया जा रहा है कि ज्वालामुखी पर्वत का निर्माण ज्वालामुखी प्रक्रियाओं के कारण होता है। तो इन तीनों में से कौन सा कथन सत्य है, जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका जो तीन कथन दिए जा रहे हैं ये तीनों ही कथन सत्य हैं। ठीक है, उत्तर अमेरिका का अपलेशियन तथा रूस का जो यूराल पर्वत है ये दोनों ही गोलाकार दिखाई देते हैं, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं अभी आज इसी वीडियो में। ओके, और जो इनकी ऊंचाई ये बहुत ही कम है। ठीक है, ये थोड़ा सा बड़ा प्रश्न है लेकिन अच्छा प्रश्न है और ये इससे अक्सर पूछे जा सकते हैं प्रश्न, तो इसको समझ लीजिएगा। इन दोनों ही पर्वत की ऊंचाई बहुत ही कम है और ये बहुत ही पुराने पर्वत हैं जो कि वलित पर्वत हैं। और जब कोई बहुत बड़ा भाग टूट कर टूट जाता है तथा ऊर्ध्वाधर रूप से ये विस्थापित हो जाता है तब भ्रांशोत पर्वत का निर्माण होता है। ठीक है, अब ऊपर उठे हुए खंड को उत्खंड कहा जाता है, जिसे आप लोग हॉर्ट्स कह सकते हैं। ठीक है, और जो नीचे धसा हुआ खंड होता है इसको हम लोग कहते हैं द्रोणिका भ्रंश अर्थात ग्राबेन। ठीक है, ये कहा जाता है। और यूरोप की राइन घाटी तथा जो बॉसजेस पर्वत है इसी तरह के पर्वत तंत्र के उदाहरण हैं। अफ्रीका का जो माउंट किलिमंजारो है और जो जापान का फ्यूजियामा पर्वत है, ये दोनों ही ज्वालामुखी पर्वत के उदाहरण है। कौन कौन से, इन दोनों को याद कर लीजिएगा। अफ्रीका का है एक माउंट किलिमंजारो और जापान का है एक फ्यूजियामा। ठीक है, फ्यूजियामा पर्वत, ये दोनों ही ज्वालामुखी पर्वत के उदाहरण है। अगर आता है एग्जाम में क्वेश्चन इससे तो आप लोग इसका आंसर अवश्य दीजिएगा। इसके बाद में ज्वालामुखी पर्वत जो होता है इसका निर्माण ज्वालामुखी प्रक्रियाओं के कारण ही होता है। ठीक है, इसको हम आप सभी लोगों के लिए इस पर एक स्पेशल वीडियो लेकर के आएंगे कि ज्वालामुखी पर्वत का निर्माण किस प्रकार से होता है, किन प्रक्रियाओं के कारण होता है, तो आप लोग उसे भी देखिएगा। ठीक है, तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। क्वेश्चन नंबर सेवन में दिया है कि मोनाकी पर्वत किस महासागर में अवस्थित है। ऑप्शन ए अटलांटिक महासागर, ऑप्शन बी प्रशांत महासागर, ऑप्शन सी आर्कटिक महासागर, ऑप्शन डी यहाँ पर डी होगा। ओके, ये सी लिख गया है, ऑप्शन डी होगा, ऑप्शन डी हिंद महासागर। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है, जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिएगा। चलिए इसका आंसर अब हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात प्रशांत महासागर। ठीक है, अब ये यहाँ पर आपको दो तीन पॉइंट मिलते हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपको समझना चाहिए। जो प्रशांत महासागर है ये सबसे गहरा महासागर है, जो कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया है। ठीक है, अब इसमें स्थित एक मोनाकी पर्वत है। ठीक है, मोनाकी पर्वत है जिसको आप लोग हवाई द्वीप भी कह सकते हैं। ठीक है, मोनाकी पर्वत हवाई द्वीप कह सकते हैं इसको। ठीक है, ये मोनाकी पर्वत सागर की सतह के नीचे स्थित है। ठीक है, जो प्रशांत महासागर इसकी सतह के नीचे स्थित है और इसकी ऊंचाई कितनी है, सबसे ऊंचा पर्वत है, इसकी ऊंचाई है दस हजार दो सौ पांच मीटर। ठीक है, दस हजार दो सौ पांच मीटर इसकी ऊंचाई है और ये सबसे ऊंचा पर्वत है। इसके बाद में मिलता है ये माउंट एवरेस्ट, सबसे ऊंचा है ये जो कि महासागर में अवस्थित है। और इसके बाद में आता है माउंट एवरेस्ट, इसको मैंने पिछले वीडियो में बताया, अच्छे से डिस्कस किया है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो चैप्टर फाइव को भी देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो चलिए इसके बाद में देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट को। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पूछा है कि विश्व का सबसे ऊंचा पठार निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन ए दक्कन का पठार, ऑप्शन बी केन्या का पठार, ऑप्शन सी युगांडा का पूर्वी पठार, ऑप्शन डी तिब्बत का पठार। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा, जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके, अब इसको अच्छे से समझ लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और काफी बड़ा भी। इस एक ही प्रश्न में हमने चार प्रश्नों को रख लिया है, ठीक है, इसीलिए बड़ा हो गया है। तो तिब्बत का जो पठार है ये विश्व का सबसे ऊंचा पठार है, ठीक है, ये तो आप लोग जान ही गए हैं। अब इसकी जो ऊंचाई है ये माध्य समुद्र तल से चार हजार से छह हजार मीटर तक है। कितनी? जो समुद्र तल है इससे चार हजार से लेकर के छह हजार मीटर तक है। ठीक है, अब जो पठार है इसके आसपास के क्षेत्र से अधिक ऊंचा हुआ होता है। ठीक है, जो पठार होता है ये अपने आसपास के क्षेत्रों से अधिक उठा हुआ होता है और इसकी जो ऊपरी भाग है ये मेज के समान सपाट होती है। आपने मेज देखी ना, ऐसे चार पैर होते हैं, उसके बाद में ऊपर सपाट होती है। कुछ इसी प्रकार से जो पठार होता है इसकी भी ऊपरी सतह ऐसे ही सपाट होती है। और इसके बाद में हमको मिलते हैं तीन पॉइंट। ठीक है, आप लोग देख रहे होंगे एक प्रश्न बन सकता था कि सबसे ऊंचा कौन सा है, फिर इसकी ऊंचाई कितनी है, ठीक है, फिर इसका आकार किस प्रकार का होता है। तो कई प्रश्न बन सकते हैं एक ही प्रश्न पर। इन प्रश्नों को आप लोग ध्यान से समझिएगा और अगर इस पर प्रश्न आते हैं तो आप लोग इसको करके ही आए। इसके बाद में एक पॉइंट जो दिया रहा है वो ये है कि पठारों की ऊंचाई, पठानों यहाँ पे लिखा है पठारों होगा, ठीक है, रो होगा, यहाँ पर रो होगा, यहाँ पर नो लिखा है, ठीक है, ये नो गलत होगा, पठानों गलत है, पठारों सही। पठारों की ऊंचाई जो है ये प्राय कुछ सौ मीटर से लेकर के कई हजार मीटर तक हो सकती है। पर्वतों की तरह ही पठार भी नए या फिर पुराने हो सकते हैं।
भारत के दक्कन, भारत के दक्कन का पठार सबसे पुराने पठारों में से एक है। अब अगर प्रश्न आता है कि भारत का सबसे पुराना पठार कौन सा है, तो आपको लिखना है भारत में दक्कन का पठार सबसे पुराना पठार है, ठीक है। तो ये प्रश्न यहाँ पर एक उठता है, काफी सारे प्रश्न मिलते हैं, तो इन प्रश्नों को आप लोग देखिएगा। और अगर मैं प्रश्न बनाता तो इसमें कुछ बनते के ऐसे ही पचास क्वेश्चन बन जाते, लेकिन मैंने सभी प्रश्नों को एक प्रश्न में चार चार प्रश्नों को रख लिया है, ठीक है। इसके बाद में दूसरा पॉइंट मिलता है कि केन्या, अर्थात केन्या और तंजानिया तथा युगांडा का पूर्वी अफ्रीका पठार, ऑस्ट्रेलिया का पश्चिमी पठार इस प्रकार के उदाहरण हैं, ठीक है। कैसे? जैसे कि ये है, ठीक है। और इसके बाद में मिलता है अफ्रीका का पठार, सोना एवं हीरे के खनन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और इसके बाद में भारत का जो छोटा नागपुर का पठार है, ये लोहे के लिए, छोटा नागपुर का पठार, यहाँ पर आपको ट्रिक मिल जाती है, ठीक है। अगर आपको प्रश्न आता है कि लोहे की जो, तो लोहे के लिए कौन सा पठार प्रसिद्ध है, लोहा है, कोयला है और मैंगनीज है, इनके लिए तो छोटा नागपुर का पठार है, ठीक है। छोटा नागपुर के पठार में हमको लोहा है, कोयला है, मैंगनीज है और भी बहुत सारे जो तो बड़े बड़े भंडार इसमें मिलते हैं खनिजों के, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। आज इस चैप्टर में शायद नौ ही प्रश्न है और इसका आंसर आप सभी लोगों के सामने भी है। काफी बड़ा प्रश्न है, एक ही प्रश्न में मैंने तीन चार प्रश्नों को रख लिया है, ठीक है। तो पूछा है कि मैदान के संदर्भ में निम्नलिखित दिए दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन दिया जा रहा है कि अधिकांश मैदान मुख्य नदियों तथा उनकी उसकी सहायक नदियों के कारण बने हैं। दूसरा कथन दिया कि मैदान विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले भाग होते हैं। इन दोनों कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं, जल्दी से हमको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं, ये दोनों ही कथन सत्य हैं। ओके, उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं। मैदान समतल भूमि पर बहुत बड़े भाग होते हैं, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा मैदान में खेती की जाती है, ठीक है। तो जो समतल भूमि होती है इसका बहुत बड़ा भाग होता है मैदान, ठीक है। अभी जो मैदान होते हैं ये सामान्यतः समुद्र तल से 200 मीटर से अधिक ऊंचे नहीं होते हैं, अर्थात अगर समुद्र तल से 200 मीटर से अधिक ऊंचाई पर कुछ होगा तो मैदान नहीं कहा जाएगा, या तो पठार होगा या पर्वत होगा या फिर कुछ और होगा, ठीक है, वो मैदान नहीं कहा जाएगा। अब इसकी अधिकांश मैदान मुख्य नदियों तथा उनकी सहायक नदियों के द्वारा बने हैं। अभी नदियों के द्वारा कैसे बने, तो भाई डेल्टा का निर्माण होता है और उसी के बाद में ये बनते हैं। इसको हम आगे डिस्कस करें। उनके नदियां जो होती हैं, नदियां पर्वतों को के ढाल पर नीचे की ओर बहती हैं और उनमें से अप, अपर्दित कर देती हैं, उन्हें अपर्दित कर देती हैं किनको, पर्वतों को, ठीक है। अब भाई जहां से पानी बहेगा वहां की मट्टी का कटान होगा, मिट्टी का, और कटान होने के बाद में वहां पर धीरे धीरे अपरदन शुरू होगा, ठीक है। तो काफी लंबी प्रक्रिया होती है, इस पर एक स्पेशल वीडियो आएगा, ठीक है। अब वे अपर्दित पत्थरों पदार्थों को अपने साथ आगे की ओर ले जाती हैं और अपने साथ ढोए जाने वाले पदार्थ जैसे कि बालू है, सिल्क है और भी कई सारे पदार्थ होते हैं, वे उनको घाटियों में निक्षेपित कर देती हैं। इन्हें निक्षेपों के से मैदानों का निर्माण होता है, ठीक है। जैसे कि बालू है, सिल्क, इनको एक मैदानों पर जो तो छोड़ दिया इन्होंने। जैसे कि क्या कि ये नदी बह रही है, अब बहते समय यहाँ से इसने क्या किया कि किसी पर्वत से होकर के निकली, पर्वत के पास से, तो यहाँ पर कटान हुई। कटान होने के बाद में धीरे धीरे कोई बड़ा पत्थर छोटा हुआ, फिर और छोटा हुआ और छोटा हुआ, तो बालू बन गई या फिर सिल्क बन गया, मिट्टी बन गई। और वो धीरे धीरे एक जो तो किनारे पर आकर के ऐसे रुकती जाएगी, ठीक है, ऐसे तो जो नीचे होता जाए ऐसे ही मैदान का निर्माण होता है, ठीक है। इसके बारे में एक पॉइंट भी यहाँ पर दिया जा रहा है और इसी पॉइंट के साथ में इस चैप्टर के सभी प्रश्न समाप्त होते हैं। सामान्यतः जो मैदान होते हैं ये अधिक उपजाऊ होते हैं और यहीं पर हम लोग खेती करते हैं। और यहाँ पर आवास एवं परिवहन के संसाधन, ठीक है, साधनों का निर्माण करना आसान होता है, इसीलिए मैदान विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले भाग होते हैं। इन्हीं पर हम लोग रहते हैं और काफी सारे काम होते हैं। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी आगे की। तो जिन लोगों को NCERT के नोट्स चाहिए हैं वो लोग हमको इस नंबर पर, व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके NCERT के नोट्स को ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है eight five seven seven eight eight five nine three four, okay. और हमारे इस दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल पर UPSC civil service exam IAS की तैयारी स्टार्टिंग से एक proper way में कराई जा रही है, जिसमें हम आपको सबसे पहले NCERT को पढ़ा रहे हैं और क्लास सिक्स से लेकर के जो ट्वेल्थ की NCERT है इसको हमने पढ़ाना शुरू कर दिया है। इसके मो, जो मोस्ट Important क्वेश्चन आंसर है इसको लाना शुरू कर दिया, जिसमें क्लास सिक्स की NCERT के हिस्ट्री के क्वेश्चन आ चुके हैं और ज्योग्राफी के आज से कल तक कंप्लीट हो जाएंगे और कल संभवतः ये जो साइंस है इसको स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। अगर आप लोगों ने पीछे के Videos को नहीं देखा तो उनको देखिएगा और अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।